Hello friends, तो चलिए बनाते हैं स्टफिंग idli, वो भी कटोरी से बिना सांचे का हम बना के तैयार करेंगे। अक्सर क्या होता है, हमारा सांभर और चटनी बनाने का मन नहीं करता, तो इसलिए हम चटपटा idli बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम ले लिए हैं suji rava, यानी कि बारीक वाला लें आप। यहाँ पे हमने एक कटोरी लिया है। क्वांटिटी आप फैमिली के हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। साथ में ही हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच दही। तो ये खट्टी वाली घर की दही है, तो इस तरह से हमें ऐड कर देना है और मिक्स कर लेंगे। तो हमें सूजी के साथ में दही को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। एक बार ये रेसिपी ज़रूर फ्रेंड बनाइएगा और ट्राई करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम बैटर तैयार करेंगे। तो हम यहाँ पे एक कप पानी लिया है, देखते हैं कितना लगता है इसमें पानी। और सूजी जो है पानी ऑब्जॉर्ब करता है, फूलता है यानी कि, तो हमें पानी की जो क्वांटिटी है, बैटर है जो, हमें बढ़िया से तैयार करना है। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके बढ़िया से मिक्स करते हुए हमें बढ़िया बैटर तैयार कर लेना है। देखिए इसका कंसिस्टेंसी देखिए आप, इस तरह होना चाहिए। अब इसे रख देते हैं ताकि है एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो यहाँ पे जीरा और ऑयल का तड़का लगा लेंगे। साथ में ही हम ऐड कर देंगे लहसुन की कलियाँ, हमने इस तरह से चॉप करके डाल दिया है और कुछ सेकंड तक भून लेंगे। तो ऐसे हमें भून लेना है। इसी के साथ आप कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, पनीर भी ऐड कर सकते हैं, क्रश करके डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने जब लहसुन अच्छे से हो जाएगा तो हम साथ में ऐड कर देंगे प्याज। प्याज को भी भून लेना है बढ़िया से सुनहरा होने तक। फिर यहाँ पे हमने ले लिया है गाजर कस करके, तो हमने यहाँ पे गाजर को कद्दूकस कर लिया है। आप कोई भी वेजिटेबल ले सकते हैं, बीन्स है और कैप्सिकम है, जो भी आपके पास सब्जी है छोटे-छोटे बारीक-बारीक काट करके डाल सकते हैं। तो हमें बढ़िया से हाई फ्लेम में इसे भून लेना है। फिर इसी के साथ हम बॉयल आलू को मैश कर लिया था, बिल्कुल उसमें गुठली वगैरह नहीं होना चाहिए, वो साथ में ऐड कर देंगे और भून लेंगे बढ़िया से गाजर और आलू को। इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। एक बार आप भी ट्राई ज़रूर करिएगा। गाजर और आलू का इस तरह से स्टफिंग अगर नहीं बनाया है तो ज़रूर बनाइएगा। तो अब चलिए कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे हम ले लिए हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, साथ में ध्यान रखिएगा नमक हम बैटर में भी यूज़ किए हैं। साथ में ऐड कर देंगे पाव भाजी मसाला अगर आपके पास पाव भाजी मसाला नहीं है तो मैगी मसाला ले सकते हैं या फिर दमालू मसाला ले सकते हैं। और खटास के लिए यहाँ पे नींबू का रस ले लेंगे। आप यहाँ पे अमचूर पाउडर भी ले सकते हैं। और यहाँ पे हम डाल देंगे चिल्ली फ्लेक्स, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च डाल के मिक्स कर लेंगे। आप ऑर्गेनो वगैरह भी डाल सकते हैं। आप यहाँ पे बच्चों के लिए दे रहे हैं तो थोड़ा सा टमाटो सॉस भी ऐड कर सकते हैं, हल्का सा मीठा हो जाएगा। बढ़िया से हमें भून लेना है इस तरह से। आलू को बढ़िया से भून लेंगे। तो देखिए आलू हमारा भून गया है, अब इसे फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे हमारा आलू हमने रख दिया ठंडा होने के लिए, बैटर भी हमारा फूल गया है। ये देखिए कितना फ्लफ़ी सा हो गया है, बिना इनो सोडा डाले हुए ही इतना फ्लफ़ी हो गया है। इसमें आप क्या करेंगे, थोड़ा सा और पानी डालेंगे, क्योंकि जो सूजी है पानी अब्जॉर्ब करती है तो ये हल्का सा गाढ़ा हो गया है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे तो करीब दो बड़े चम्मच पानी डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ हम ऐड करेंगे थोड़ा सा एक चम्मच ऑयल, ऑयल डाल के मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से और फूला फूला हमारा इडली बैटर तैयार हो तो यहाँ पे हम ऐड कर देंगे पिंच भर बेकिंग सोडा। तो इस तरह से ऐड कर देंगे और मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो हमारी idli है फूली फूली और सॉफ्ट बन के रेडी होगी। जैसे ही हम बेकिंग सोडा ऐड करेंगे तो बहुत ही फ्लफ़ी और स्मूथ सा बैटर हो जाएगा। ये देखिए, अब यहाँ पे हमने थ्री कटोरी ले ली है। कटोरी में बढ़िया से घी ग्रीस कर लेंगे ताकि जो बैटर है हमारा कटोरी में चिपके ना। तो इस तरह से सारे कटोरियों में घी ग्रीस कर लेंगे और इस तरह से चम्मच से बैटर एक एक डाल देना है। तो एक बैटर डालेंगे, फिर जो हमने स्टफिंग तैयार किया था तो उसे हमें क्या करना है, टिकिया शेप में बना लेना है। तो हमने टिकिया शेप में बना लिया था पहले से ही। तो इस तरह से रखेंगे, फिर ऊपर से इस तरह से कवर कर देंगे बैटर से। तो ये देखिए बहुत ही आसान है, ऐसे हमें सारे कटोरियों में कर लेना है। आप बिना सांचे के इस तरह से ज़रूर बनाएं और ट्रस्ट में ये जो हमने स्टफिंग तैयार किया है चटपटा, बहुत ही बढ़िया स्टफिंग है। तो इस थोड़ा सा स्पेस हम छोड़ देंगे क्योंकि बैटर हमारा क्या होगा, फूलेगा, तो हमें कटोरियों में स्पेस छोड़ देना है, थोड़ा थोड़ा बस ही भरना है। तो यहाँ पे हमने पानी को अच्छे से गर्म कर लिया। अब इसमें हम स्टैंड रखेंगे और साथ में एक प्लेट डाल देंगे। आपने सोचा नींबू रखे, हमने नींबू इसलिए रखा है ताकि जो हमारी कढ़ाई है उसमें निशान ना पड़े, इसलिए आप भी ये ट्रिप्स आज़मा सकते हैं। तो यहाँ पे जब पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा, तीनों कटोरियों को रख देना है। लो फ्लेम में हमें छः से सात मिनट तक कुक कर लेना है। तो इस तरह से ढक्कन लगा करके इसे हम गैस में छः से सात मिनट तक छोड़ देंगे। उसके बाद हम चेक करेंगे।
तो ये देखिए हमने चेक किया, बढ़िया से हमारा फूल गया है idli. ये देखिए अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और बहुत ही बढ़िया फूल करके रेडी हो गया है। बहुत ही कम टाइम लगता है। अब इसे हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। ठंडा होने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। अभी नहीं निकालेंगे क्योंकि बहुत गर्म है, इसे हम ठंडा होने के बाद निकालेंगे। तो ये देखिए हमने सारा निकाल लिया है। बहुत ही आसानी से कटोरियों से निकल जाता है। बहुत ही ठंडा हो गया है और जालीदार बन के रेडी हुआ है। तो पहले इस तरह से चक्कू से अगल बगल के साइड निकाल लें, फिर इस तरह से टैप करते हुए सारा निकाल लेंगे। बिल्कुल भी कटोरियों में नहीं चिपकेगा, इतना आसान है इसे बनाना। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और स्पंजी बन के रेडी हुआ है। कोई यकीन नहीं करेगा कि आप कटोरी में इस तरह से बनाए हैं। तो अब क्या करना है, इसे कट कर लेंगे। आप बिना सांभर चटनी के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। ट्रस्ट मी, खट्टा मीठा चटपटा फ्लेवर आएगा। आप इस तरह से एंजॉय करें। तो I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और हमें सपोर्ट करिएगा। मेरी रेसिपी में अगर कुछ कमी लगे तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। हर हर महादेव।